हमने आपको बताया कि लालू प्रसाद दिल्ली से पटना आ गए हैं और दिल्ली में जितने दिन भी रहे उतने दिन राजनीति जम कर के होती रही, लोगों से संपर्क होता रहा और क्या कुछ निकल करके आया है उसका एक झलक तो लालू प्रसाद ने पटना एयरपोर्ट पर पहुंचते ही दे दिया था। लालू प्रसाद ने नीतीश का मुकाबला किसी से नहीं है ये कह करके कहीं ना कहीं इस बात की तरफ, अ, कहा जाए तो मुहर लगा दिया था कि अब नीतीश कुमार को आगे लेकर के I N D I A गठबंधन चलेगा। इस बीच में आपको बता दें कि आज जब तेलंगाना में वोटिंग समाप्त हो जाएगी तो पांच राज्यों का एग्जिट पोल के साथ-साथ आपको बता दें कि तीन तारीख को परिणाम भी आ जाएगा और इसको लेकर के चर्चाएं और सरगर्मी दोनों ही राजनीतिक गलियारे में बनी हुई है। क्या होगा इस परिणाम में, ये बातें ज़्यादा महत्व करती हैं, लेकिन उससे पहले लालू प्रसाद ने ये फैसला कर लिया है कि वो आगे करेंगे क्या। एक तरफ जहां वो नीतीश कुमार को आगे करके कह रहे हैं कि उनसे किसी का कोई मुकाबला नहीं है, तो दूसरी तरफ लालू प्रसाद ने पटना पहुंचते ही इमरजेंसी बैठक बुलाई गई है। आज तेजस्वी यादव के आवास पर ये बैठक होगी और इसमें शामिल होने के लिए सभी पदाधिकारियों को बुला दिया गया है। आपको बता दें कि इस बैठक को लेकर के लालू प्रसाद का निर्देश लगता है कि सबसे कड़ा है। तेजस्वी यादव के आवास पर होने वाली इस बैठक में क्या कुछ फैसला होगा ये तो आने वाला समय बताएगा और जब बैठक समाप्त होगी उसके बाद जानकारी मिलेगी। लेकिन लोकसभा चुनाव से पहले राष्ट्रीय जनता दल के नेता कार्यकर्ता केंद्र की मोदी सरकार की नाकामी और राज्य सरकार की योजनाओं के साथ जनता के बीच कैसे जाएंगे, किस तरह से संवाद करेंगे, ये सब विषय भी इस मीटिंग में चर्चा की जाएगी। राजद ने इस दिशा में पहल शुरू कर दी है और आप समझ सकते हैं कि लगातार 2024 के चुनाव की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्य के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने आज अपने आवास पर सभी प्रदेश के प्रवक्ताओं, राष्ट्रीय प्रवक्ताओं के साथ-साथ एमएलए और एमएलसी को भी इस बैठक में हिस्सा होने की बात कही है। लोकसभा चुनाव में केंद्र की मोदी सरकार को परास्त करने के इरादे से राजद ने हाल में कई सक्रिय कदम उठाए थे। पार्टी ये मानकर चल रही है कि आने वाला 2024 का चुनाव काफ़ी अहम होने वाला है और अपनी ज़मीन को मजबूत करने के लिए कुछ अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। 2019 में क्या हुआ था ये सभी जानते हैं। 2019 में तेजस्वी यादव ने कम मेहनत नहीं किया था, लेकिन उसके बावजूद भी परिणाम नहीं आ पाया था। अब जबकि लालू प्रसाद भी एक्शन में हैं तो तेजस्वी यादव हर हाल में 2024 के चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करना चाहते हैं। पार्टी की इस रणनीति को लेकर के तेजस्वी यादव आज अपने प्रवक्ताओं और कार्यकर्ताओं के साथ-साथ पदाधिकारियों से बातचीत करेंगे और किस दिशा में आगे बढ़ना है इस बात को लेकर के मंत्रणा करेंगे। आपको बता दें कि खास करके प्रवक्ताओं को बुलाई गई है और इस बैठक में प्रवक्ताओं को दिशा निर्देश दिए जाएंगे। इस बीच हमने आपको ये भी बताया था कि कई माने पद ऐसे पद प्रवक्ताओं को पार्टी का प्रवक्ता बनाया गया है, कई ऐसे कार्यकर्ताओं को आगे किया गया है जो काफ़ी मुखर होकर के बोलते हैं। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव की रणनीति और आने वाले 2024 के चुनाव को लेकर के लालू प्रसाद के पटना लौटते ही जो मंत्रणा हुई है उसी एंगल पर यह सब कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है और बैठकों का आयोजन किया जा रहा है। इस इमरजेंसी बैठक में क्या होगा, क्या निकल करके सामने आता है, हमारी नज़र पूरी तरह से बनी हुई है। आपकी नज़र Bharat Live पे होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।